हलो फ्रेंड्स बल्कम टू माई यूटूब चैनल गैस आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुश्खबरी है जिन बच्चों ने डी एफ सी सी आईल का एक्जाम दिया है उनकी आंसर की जारी कर दी गई है आंसर की जारी करने के बाद यू आर, सी, इडवलो एस, ओवी सी, एस्टी, पी डवलो डी का एक्सपेक्टेड कटाफ क्या रहेगा पिछला कटाफ क्या था सारी जानकार इस वीडियो में मैं आप लोगों को दूँगा तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए वीडियो अच्छा लगे, वीडियो को लाइकों से जरूर करें चैनल अबर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें पासी में आपके लाइकों होगा, उसको भी दबा लें इससे आनवे सरी नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सबी लोगों तक असानी से पहुँच जाएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, वीडियो बहुती इंपोर्टेंट है वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा आप लोग तो जिन बच्चों ने आंसर की चेक कर लिये तो कॉमेंट बॉक्स में आप लोग ये बताईए कि आपके कितने नमबर आ रहे हैं तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इसकी बेसिक जानकारी दे रहता हूँ एस लिमिट जो आपके काउंट की गई थी एक एक दू हजार किस से काउंट की गई थी मिनमा मेज मांगी गई थी 18 साल मैक्जिमा मेज मांगी गई थी 30 साल препosite के लिए और मैक्जिमा मेज जो थी आपके 27 साल जूनियर मैनेजर के पोष्ट की थी उसमें आप से 27 साल मांगी गई थी तो सबसे पहले 2018 के कटाब के बारे में जान लेते हैं 2018 में क्या कटाप रहा था पोस्ट आप की थी एक्टिव सिविल की पोस्ट आप की थी जिसमें अन्रेजर्ब यूर की कटाप 92.50 लो कटाप थी 82.50 शुडूल कास HC की 80.50 और लो कटाप थी 76.00 HD की कटाप 80.25 और लो कटाप रही थी 77.75 ओबीसी की कटाप 82.75 लो कटाप थी 80.50 एक्स सर्विसमें की कटाप 79.25 59.50 लो कटाप PWDE की बात करेंगे 73.50 लो कटाप थी 56.25 अब बात करेंगे पोस्ट एक्कुरिटिव इलेक्ट्रिकल की ये एक्जाम आपका हुआ था 11.11.2018 तो अन्रेजर्ब यानि की यूर की जो कटाप थी 106.50 लोस कटाप थी 102.50 SC कटाप 97.50 लोस कटाप थी 92.50 एस्टी कटाप 97.75 लोस कटाप थी 95.75 अब बात करेंगे जोनियल एक्टुटिटिव अब बात करेंगे जूनियल एक्विटिव सिविल की क्या कटाप थी एक्जाम हुआ था ग्यारे ग्यारे जू हजार अठारे को कंडियाट ने एक्जाम दिया था एक्जाम दिया था और रेजिस्टेशन हुए था इसमें 468 यू आर की बाद करूंगा हाइस कटाप था 86 25 लोवस कटाप था 49.00 एस्टी का कटाप 49.00 लोवस कटाप 43.75 एस्टी का कटाप 46.00 और लोवस कटाप 39.75 ओबीजी का कटाप 52.75 लोवस कटाप था 45.25 एक्जाम का कटाप था हाइस 52.75 लोवस कटाप था 36.25 और पी डालुडी की बात करेंगे तो पी डालुडी का कटाप था 46.25 लोवस कटाप था 38 टिकर अब बात करेंगे पोस्ट एक्विटिव से एंड टी इसमें रेजिस्टे टोटल इस्टुडेंट्स इसमें अपियर होते पंदाजा 612 है तो यूर की हाइस कटाप थी 77.75 लुएस कटाप 68.25 हैचि के कटाप 67.75 लुएस कटाप थी 56.75 ह्ट कि कटाप 60.50 लुएस कटाप 51.25 ओवीज़ी के कटाप थी 68.25 लुएस कटाप थी 60.25 इएक्स सर्विसमें के कटाप थी हाइस 50.00 लुएस कटाप थी 37.50 पीड़लुडी की बाग करेंगे तो पीड़लु की कटाप थी 50.25 लुवर्स कटाप थी 34.50 ठीक है अगली जो आपकी पोस्टी एक्सिप्टीव की पोस्ट थी इसमें आपकी स्टेशन मास्टर कंट्रोलर ठीक है एक्जाम हुआ था 1011-2018 में अब लीकेशन फॉर्म फिल किया अग्जाम दिया था 26600 लोगों ने उसमें यू आर्मी कटाप हाईस्टी अठावी तसमेला पच्तर लुवर्स कटाप थी 83.50 एस्टी कटाप थी श्टी कटाप थी लुवर्स कटाप थी 88.75 एक्स सर्विसमान के कटाप थी 82.50 और लुवर्स कटाप थी 51.75 जूनियर एक्ट्रिटिव एलेक्ट्रिकल की कटाप देख लीजिए 1311-2018 को जाम हुआ था अब लीकेशन रेजिस्टर हुए थे 4,115 दो या शेसो उनत्ते लोगों ने एक्जाम द लुवर्स कटाप थी 53.50 एश्टी कटाप थी 56.75 लूवर्स कटाप थी 88.25 ओ बीसी की कटाप थी 58.76 लुवर्स कटाप थी occasions देश्बंदस्मलाब कच्चिस एक्स सर्विसमान की बात करेंगे 460.75 लूवर्स कटाप थी 78.75 प्यदो बात करेंगे 48.25 बात करेंगे 55.200 और एगली जो पोस्ट आपकी है जोनिया एक्सक्रूटिव एस एंटी इसमें टुटल अब्लीकेशन रेजिस्टर हुए थे एक हजार टुटल बच्चों ने एकजाम दिया था पांसो अर्चल लोगों ने एकजाम दिया था इसमें यूर की कटापती 92.50 लोग कटापती 62.50 ठीक सब्सक्राइब के बात करूंगा है हाइस कटापती 33.00 लोग कटापती 99.75 अगली जो पोस्ट आपकी मल्टी टास्किंग की सिविल इलेक्टिकल है इसमें टूटल रेश्टेशन हुए थे इसमें 28,863 और 19,899 बच्चों ने एकजाम दिया था यूर की कटापती 81.25 हाइस लोग थी 48 स्ट गटाप 56.75 लोग कटाप थी 40.75 एस्टी कटाप 71.54 लोग कटाप थी 41.50 डी कृटल रेश्ट अब देख लेते हैं 2020 में क्या कटाप रही थी इडवर्टाइसमें नंबर था धा दो 2020 तो पोश्रापती है Executive Finance इसमें UR की जो कटापती हाइस्ट 81.50, लोवर्ष्ट कटापती 78, हाइस्ट और लोवर्ष्ट कटापती 71, HD की कटाप 59,50, लोवर्ष्ट कटापती 69,50, OVC की बात करूंगा हाइस्ट कटापती 78, लोवर्ष्ट कटापती 91, EWS की कटापती 79,50, लोवर्ष्ट कटापती 77,50 Peetal Mei की बात करूंगा 58,75, लोवर्ष्ट कापती 59, 75 पोस्ट एक्ट्यूटिप की बात करूँगा इसमें इसका जो एक्जाम हुआ था 29-10-2020 को एक्जाम हुआ था नंबर आप कंडियर रेजिस्टेशन हुए था इसमें 2797 टोटल इस्टूडेंट्स ने 802 इस्टूडेंट्स एक्जाम दिया था इसमें यू आर की कटापती 90 और लुवर कटापती 90 पी डी की कटापती 65.25 और लुवर कटापती 60.25 अगली जो पोस्ट है आपकी एक्जिट्यूटिफ एक्जाम कराय था और दोसोब बारा बच्चों ने एक्जाम दिया था इसमें अब हम लोग DFCIL की एक्सपेक्टेड कटाप देख लेते हैं 2021 में क्या जाएगा यू आर की बात करूँगा तो यू आर का जो कटाप है 69.69 प्लस 3 अगर आपके नंबर 69 के बीच में आ रहे हैं 69 से 70 के बीच में तो आपका सेलेक्शन असानी से हो सकता है इनका जो कटाप है 61 प्लस 2 यनि आपके जो नंबर है 61 से 62 के बीच में अगर आ रहे हैं तो आपका सेलेक्शन असानी से हो सकता है OVC की बात करूँगा OVC का जो कटाप जो OVC वाले बच्चे हैं इनका जो कटाप है 65 प्लस 3 के बीच में जा सकता है अगर आपके नंबर 65 से 68 के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आपका सेलेक्शन असानी से हो सकता है अगर आपके नमबर 59 प्लस 2 यानि कि 69 से लगबग 62 के बीच में आपके नमबर आ रहे हैं तो आपका सेलेक्षिन आसानी से हो सकता है पीड़ी की बात करूँगा तो पीड़ी वाले जो बच्चे हैं अगर इनके नमबर 56 प्लस 3 यानि कि 56 से 69 के बीच में अगर आपके नमबर आ रहे हैं तो आपका सेलेक्षिन आसानी से हो जाएगा एक्स सर्विसमेंट की बात करूंगा तो एक्स सर्विसमेंट बाल जो इस्टुएंट्स हैं अगर इनके नंबर 50 आ रहे हैं तो आपका सेलेक्षिन आसानी से हो जाएगा अगर आप लोगों ने अपनी आंसर की चेक कर ली हो तो कोमेंट बाक्स में यह बताईए कि आपके कित